अलो फ्रेंड्स। आज की वीडियो में मैं आपको ये क्रोशिया से लीव बनाना सिखाओंगी। यह देखें यहां पर यह मैंने दो साइज की लीव बनाई हैं। यह थोड़ी छोटी लीव्स हैं और यह बड़ी लीव्स हैं। और इन लीव्स को आप किसी भी प्रोजेक्ट में उसकर सकते हो, कहीं भी डेकोरेशन के तोर पर यूज कर सकते हो, कोई चीज आप बना रहे हो, टोपी पे, मोजो पे, स्वेटर पे, फ्लावर के साथ इसको टैच करके भी आप यूज कर सकते हैं, देखिए मैंने कुछ एक फ लावर है, तो आप इसके साथ इनको ऐसे यूज कर सकते हैं, और यह देखिए, कितने प्यारे लगण या तो चलिए, आज मैं आपको बनाना सेखाते हूँ, तो पहले बड़ी लीफ बनाना सीखेंगे, और इसके लिए यहां पर मैंने यह टू प्लाई की उनली है और यह 4 नंबर का क्रोशिया लिया है 2.5 mm आप देख सकते हैं पहले हम स्टार्ट करते हैं पहले हम स्लिपनोट लगा लेंगे एक यह मैं पहले बड़ी लिफ का बता रही हूं आपको तो स्लिपनोट हमारी लगी है अब हम 10 चेन ले लेंगे 12345678910 तो यह हमने 10 चेन ले लिया यह देखिए अब हमें इसमें यह फर्स्ट चेन जिसमें से हमारा लूप बाहर आ रहा है इसको स्किप करके इस सेकंड चीन में पहले एक स्लिप स्टीच बना लेना है इस तरह से क्रोशिया को एंटर करके दागा बाहर निकालेंगे और विना कुछ भी किये इस वाले लूप में से बाहर ले ले लेंगे बनेगा इस तरह से अब जो next three chains हैं इन में हमें एक-एक double crochet बनाना है इसके बाद की तीन chain में लगातार एक-एक double crochet हम बना लेंगे यह दो हो गए हमारे पास एक और बना लेते हैं यह देखें हमने यह तीन double crochet बना लिए one two three अब हमें जो यह पहले वाला प्रोसेस था इसको दुबारा से repeat करना है decreasing order में अब यहां पर हमने के पहले क्या किया था slip stitch फिर single crochet फिर half double crochet उसके बाद तीन double crochet अब हमारे तीन double crochet सेंटर में रहेंगे इसके बाद हमें क्या करना है एक half double crochet फिर क्रोशिया फिर एक slip stitch तो चलिए कर लेते हैं यहां पर हमें एक half double crochet करना है फिर एक single crochet करना है फिर slip stitch करना है यह हमारा last वाला chain है इसके अंदर हम slip stitch कर लेंगे यह देखिए एक रो हमारी complete हो गई है यहां से अब हमें इसको घुमा के इस साइड में लाना है और यहां पर भी ऐसे ही लीफ बना लेनी है तो पहले एक chain लेंगे chain के बाद यह जो हमारा first chain है इसके अंदर एक slip stitch फिर next chain में एक single crochet next chain में एक half double crochet फिर next जो हमारी chain है इन में double crochet बनाना है तीन double crochet हमारी हो गए अब फिर से एक half double crochet लेंगे एक single crochet लेंगे और एक हम लेंगे slip stitch तो यह देखिए यह इस तरह से हमारी leaf बनके ready है अगर आप इसमें पीछे stem बनाना चाहते हैं थोड़ी सी इसकी वह बनाना चाहते हैं ब्रांच तो हमें क्या करना है हम पीछे इस तरह से तीन चेन ले लेंगे फिर फर्स्ट चेन को स्किप करके सेकेंड चेन में slip stitch और थार्ड चेन में slip stitch तो यह देखिए इस तरह से हमारी थोड़ी सी इसमें ब्रांच भी बन जाती है डंडी भी बन जाती है अगर आप बनाना चाहते हैं तो इस तरह से बना सकते हैं यह मैंने आपको बता दिया तो आप यह हम इसको कट कर लेंगे यह देखिए हमारी लीफ बनके रेड़ी है और यह जो हमारा थ्रेड है इसको हम पीछे की तरफ वाइंड अप कर लेंगे तो यह देखिये एक और dalej local यह अमारी बन गई है अब अगर आम इसे में यह छोटी वाली ली लीफ बनाना चाहते हैं यह देखिए साइज में आपदेख सकते हैं यह वाली लीफ थोड़ी बड़ी है और यह छोटी है तो इसमें क्या करना है जैसे हमने ये इस pattern same ही use करना है, बस हमें क्या करना है, सेंटर में जो हमने तीन double crochet लिया है, उसके जगाँ हमें सिरफ एक double crochet लेना है, तो बाखी का pattern same रहेगा, उससे आपके छोटी leap बन जाएगी, आप एक बार विडियो को back करके दीयान से देखिएगा या फिर दुबार से इसको place कर लीजेगा तो इसमें आपको पता लग जाएगा इसका patron पहले हमें single stitch लेना है फिर single crochet लेना है slip stitch लेना है, then single crochet लेना है half double crochet, ईसके बाद 3 double crochet पस छोटी लीफ में यही करना है जो हमने सेंटर में तीन डबल क्रोशिया लिया है उसके जगा हमें एक ही डबल क्रोशिया लेना है तो उमीद करती हूँ आपको यह टूरल वीडियो पसंद आया होगा और आप यह लीफ बनाईए और प्रैक्टिस कीजिए और सुंदर में जरूर बताईएगा मिलती हूँ आप से अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार